हेलो दोस्तों, आपको स्वागत करता हूँ Taranga Electronics चैनल में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको देखूंगा एक एडवांस लेवल लेवल का प्रॉब्लम, ठीक है दोस्तों। एक्चुअली मेमोरी CRT tv का मेमोरी आईसी का अंदर जो सेटिंग जो स्टोरेज होता है, ठीक है, वह service mode open करके आप स्टोर कर सकते हो और आप कॉपी मेमोरी लगा के वो आईसी को आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो पुराना कुछ भी सेम टाइप पीसीबी से आप वो आईसी का मेमोरी आईसी को कॉपी करके आ, सेम टाइप पीसीबी पर कुछ भी अलग पीसीबी पर आप लगाएगा तो वो आसानी से वो सब कुछ सेटिंग देखा जाता है। लेकिन आप सब कुछ सेटिंग स्टोर करने के बाद और कॉपी मेमोरी लगाने के बाद वो जो सेटिंग स्टोर नहीं होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा। तो इसीलिए सबको पता है कि वो सिस्टम आईसी भी प्रॉब्लम हो सकता है, तो दोस्तों ये होता है। लेकिन दोस्तों आज इस video में आपको एक एडवांस लेवल का लेवल का जो प्रॉब्लम मैं ढूंढ के निकाला, ये आपको इस video में दिखाऊंगा। तो दोस्तों इसीलिए वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए, ठीक है दोस्तों। और ये वीडियो का लास्ट में एक वीडियो दे देगा स्क्रीन पर, वो वीडियो देख के वो, वो जो ये टीवी के ऊपर और एक जो वीडियो बनाया वो वीडियो आप जरूर देखिए ये वीडियो देखने के बाद, ठीक है दोस्तों। चलिए मैं वीडियो स्टार्ट। हेलो दोस्तों, आज इस video में आपको जो दिखाऊंगा videocon कंपनी टीवी का एक प्रॉब्लम जो av option missing problem, ठीक है। तो दोस्तों ये जो चैसिस आप देख रहे हो, ये चैसिस का ऊपर मैं एक वीडियो बनाया, ठीक है। तो एवी ऑप्शन जो मिसिंग प्रॉब्लम, वो स्क्रीन पर एवी ऑप्शन जो रिमोट पुश करने के बाद वो नहीं दिखा जाता है और एवी ऑप्शन पर वो नहीं जाता है। तो दोस्तों इसीलिए वो video में आपको जो दिखाया कि इस तरह प्रॉब्लम के लिए आप memory ic change करेगा तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो दोस्तों ये होता है। और दोस्तों उसका बाद नहीं होगा तो पुराना पीसीबी से मेमोरी आईसी कॉपी करके, तो दोस्तों ये जो मेमोरी आईसी आप देख रहे हो ट्वेंटी फोर सी सोलह वाला ये मेमोरी आईसी है, ये कॉपी मेमोरी लगाएगा तो ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाता है। तो दोस्तों उसका बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा तो आपको जो देखा है आप service mode open करके इसके जो एवी ऑप्शन होता है उसको आपको ऑन करना पड़ेगा। ऑन करने के बाद वो एवी ऑप्शन आ जाता है। तो दोस्तों उसका बाद आपको वो video में जो दिखाया और बताया, वीडियो ऑडियो वीडियो सब कुछ लेके और सेट करके आपको दिखाया। लेकिन दोस्तों ठीक है, और बाद में मैं देखा है कि वो जो ऑडियो वीडियो जो एवी ऑप्शन वो सेट करने के बाद वो सब कुछ स्टोर हो जाता है। और इसका ये पीसीबी का एक हाइट प्रॉब्लम था, वो भी service mode open करके सेट किया और सेट करने के बाद अब जितना बार वो स्टैंड बाई करेगा और स्टैंड बाई से ऑन करेगा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन दोस्तों एक बात, जब पीसीबी का सप्लाई ऑफ करके, जो एसी सप्लाई होता है मेन सप्लाई ऑफ करके ऑन करेगा तो ऑन करने के बाद वो सेमी कंडीशन पर चला जाता है। उसका जो एवी जो सेट करता हूँ service mode open करके वो स्टोर नहीं होता है। तो दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है, तो इसीलिए मैं दो चार टेक्नीशियन दोस्त को मैं फ़ोन किया तो बताया प्रोसेसर आईसी भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये प्रोसेसर आईसी भी मैं चेंज किया। ये देखिए दोस्तों, ये पुराना वाला प्रोसेसर आईसी है और इसका जो नंबर आप एक बार देख लीजिए, तो कैमरा में अच्छा नहीं देखा जाता है तब भी आपको दिखाता हूँ, देखिए। तो दोस्तों ये न्यू वाला आईसी है, सेमी नंबर के ऊपर ये आईसी है, ठीक है। ये जो प्रोसेसर आईसी है, तो ये मैं चेंज किया। तो चेंज करने के बाद तब भी इसका same problem. Service mode open करने के बाद जब मैं सेट किया, सेट करने के बाद ये ओके हो जाता है और आ, वो सप्लाई एसी सप्लाई ऑफ करने के बाद और दोबारा मैं जब ऑन करता हूँ तो फिर भी वो सेटिंग आउट हो जाता है। सर्विस मोड का जो स्टोर मैं काटता हूँ वो सेट नहीं नहीं स्टोर हो रहा है। तो इसीलिए क्या करना पड़ेगा तो दोस्तों, कॉपी मेमोरी भी मैं एक लगाया यहाँ पर, ठीक है। ये अभी नया न्यू जो मेमोरी इसमें लगाया, लेकिन कॉपी मेमोरी भी लगाया, वो भी सेम प्रॉब्लम देखा जाता है। तो दोस्तों उसका उसका बाद क्या करना पड़ेगा, तो मैं थोड़ा परेशानी था, तो इसलिए मैं अच्छा करके देखा है और जो दिखाया इस वीडियो में आपको वही दिखाऊंगा और ये प्रॉब्लम कैसे मैं सॉल्व किया है ये आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों इसीलिए देखिए ये टीवी को आ, मैं मेरा शॉप पर लेके आया, ठीक है। आ, और आने के बाद देखिए मैं इसका एसी सप्लाई और ये जो सेंसर का लाइन में सिर्फ कनेक्शन करके रखा है, ठीक है। और ये पिक्चर ट्यूब के साथ कनेक्शन करके रखा है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैं पीसीबी को उल्टा करके कुछ वोल्टेज नॉलेज आपको साथ शेयर करूँगा, तो आपके लिए ये बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो अभी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो मन में लगता है तो आपका ये कैसे मैं सॉल्व किया है और कौन सा सेक्शन कौन सा पार्ट्स प्रॉब्लम है ये आपको दिखाऊंगा, ठीक है। इसीलिए दोस्तों देखिए मीटर को मैं two hundred sorry twenty volt DC range पर सिलेक्ट किया है, ठीक है। और मीटर का ये जो नेगेटिव कॉर्ड ये मैं यहाँ पर कनेक्शन करके रखा है, क्योंकि मैं एक हाथ से कैमरा काटता हूँ, ठीक है। और दोस्तों मैं सप्लाई दे देता हूँ, ठीक है। देखिए मैं सप्लाई दे दिया, ठीक है। और इसका जो पावर इंडिकेटर ये ऑन हो गया है। और दोस्तों इसीलिए जो मेरा पास रिमोट है, रिमोट से मैं स्टैंड बाई से ऑन करता हूँ, ठीक है। दोस्तों देखिए स्टैंड बाई मैं ऑन किया, ठीक है। तो स्टैंड बाई ऑन करने के बाद आपको जो मेन पॉइंट दिखाऊंगा वो आप ध्यान दीजिए, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ये जो मेमोरी आईसी है, आप ध्यान से देखिए, ये जो मेमोरी आईसी, मेमोरी आईसी का ये आठ नंबर पिन, ये सप्लाई पिन होता है, ठीक है। देखिए 5.2 वोल्ट, ठीक है, 5.2 वोल्ट, एक्चुअली ये 5 वोल्ट होता है, ठीक है। आप फॉलो कीजिए। इसका बाद ये नेगेटिव पिन होता है, ठीक है। और दोस्तों ये लास्ट वाला जो दो पिन, ये एक एस सी एल और एक एस डी ए पिन है, ठीक है। एस सी एल और एस डी ए पिन है। यहाँ पर वोल्टेज देखिए अभी 5.1। तो दोस्तों ये पिन पर वोल्टेज 2.3 फास्ट में देखा है, ठीक है। ये पिन पर टू पॉइंट कुछ वोल्ट मैं यहाँ पर दिखा है, ठीक है। और उसके बाद ये पिन पर वोल्ट मैं इस तरह 4.5 वोल्ट के आसपास में दिखा है, ठीक है। जब ये वोल्ट मैं दिखा है और देखने के बाद तो दोस्तों देखिए ये लाइन कहाँ पर जाता है, ये जो दोनों लाइन है, ये लाइन ये नीचे से दोनों रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस का थ्रू तो दोस्तों ये जो आईसी का नीचे वाला दो पिन है, ये एससीएल और एसडीए का पिन है। ये दो पिन पर वोल्टेज अभी देखिए 5.1 वोल्ट और ये पिन पर वोल्टेज देखिए 5.1 वोल्ट, दोनों वोल्टेज सेम है। लेकिन दोस्तों ये जो दोनों लाइन होता है, ये दोनों लाइन से इधर दो रेजिस्टेंस है, ठीक है। या इधर देखिए यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस का पास सेम वोल्टेज है, एक्चुअली ये एससीएल और एसडीए का लाइन है, ठीक है, एससीएल और एसडीए का लाइन है, ये दोनों पिन पर वोल्टेज सेम ही है। और ये जो रेजिस्टेंस का थ्रू, ये दोनों रेजिस्टेंस का वैल्यू सेम ही है। ये जो डायरेक्ट लाइन जाता है देखिए, ये इधर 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 से ये ट्यूनर का एससीएल और एसडीए का दोनों पिन है, ठीक है। देखिए ये ट्यूनर पिन पर ये वोल्ट आता है, देखिए सेम वोल्ट 5.1 वोल्ट और ये पिन देखिए 5.1 वोल्ट, ठीक है। ये दोनों पिन पर ये वोल्टेज अभी देखा जाता है, लेकिन जब मैं टेस्ट करता हूँ कुछ टाइम पहले मैं टेस्ट करने का समय देखा है कि एक पिन पर वोल्टेज 2.3 और 7, टू पॉइंट कुछ भी 2 पॉइंट वोल्ट का आसपास, ठीक है, 2 वोल्ट 2.3 और 7 कुछ भी हो सकता है, मुझे याद नहीं है, तो ढाई ढाई वोल्ट का आसपास, ठीक है। तो दोस्तों ये जो लाइन है, ये लाइन को मैं अच्छा करके चेक किया। फर्स्ट मैं क्या किया, ये दोनों रेजिस्टेंस को मैं ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद देखिए वो जो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो दोस्तों मन में लगता है इसका जो आउटपुट सेक्शन जो ये ट्यूनर होता है, ये सेक्शन का कुछ भी प्रॉब्लम है। तो दोस्तों इसीलिए ट्यूनर दो पॉइंट को मैं ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद तब भी दोस्तों देखिए ये रेजिस्टेंस को कनेक्शन कर दिया और ट्यूनर का दो पॉइंट को मैं ओपन कर दिया, क्योंकि ये एस और एस डी ए जो वोल्टेज होता है, एक वोल्ट एक पिन का वोल्टेज ड्रॉप हो, हो जाता है, तो इसीलिए ट्यूनर भी शॉर्ट हो सकता है। तो इसीलिए ट्यूनर का एक पिन, दोनों पिन को मैं ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद जब मैं चेक किया तब भी देख, देखता हूँ कि प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, वो सेम जैसा प्रॉब्लम वो मैं देखा। तो दोस्तों इसीलिए ये जो लाइन होता है, ये लाइन को मैं अच्छा करके देखा है। तो दोस्तों अभी मैं सेट को ऑन करके रखा है तो मैं स्टॉप कर देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ये अच्छा करके देखने के बाद ये जो दोनों लाइन होता है, ठीक है, ये जो दोनों लाइन यहाँ पर देखिए एक कैपेसिटर जैसा देखा जाता है, लेकिन दोस्तों ये दो पीएफ है। तो दोस्तों जब मैं ये पीएफ को मैं मीटर से चेक करने के लिए मैं ये पीएफ पिन को मैं ओपन करता हूँ, ओपन करने का समय अचानक मैं देखा, दोस्तों आपको उल्टा करके दिखाता हूँ, देखिए दोस्तों आप ध्यान से देखिए, ओपन करने का समय अचानक देखा, अब देखिए ये पोजीशन पर देखिए ये एक छोटा सा पीएफ फट गया, ठीक है। ये देखिए एक्चुअली ये जो पीएफ है ये हल्का सा शॉर्ट हो गया था, शॉर्ट होने का बजाय वो वोल्टेज ड्रॉप हो गया, ठीक है दोस्तों। ये जो पीएफ है अब अच्छा करके देखिए, ठीक है, और ये एक पीएफ ओपे, ओपन है। तो दोस्तों इसीलिए ये पोजीशन पर आप एक न्यू पीएफ लगा सकते हो और ये पीएफ को आप ओपन कर भी ओपन कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों एक्चुअली आपको इस video में क्या दिखाया, जो स्टोरेज प्रॉब्लम होता है, एक्चुअली मेमोरी सब कुछ स्टोर करता है, तो आप कॉपी मेमोरी लगाएगा, ब्लैंक मेमोरी लगाएगा वीडियोकॉन कंपा कंपनी का, जो वो ऑटोमेटिक ये सिस्टम आईसी से वो कम्युनिकेशन करके इसका जो अंदर सेटिंग होता है वो कुछ स्टोर हो जाता है और मैनुअली आप service mode open करके कुछ सेट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों वो जो सेटिंग जो स्टोरेज होता है मेमोरी का वो आउट हो जाता है। तो इसका जो रीजन होता है आपको एस और एस डी ए जो पिन होता है दोनों पिन का वोल्टेज आपको सेमी दिखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए ये जो सप्लाई लाइन का जो रेजिस्टेंस होता है ये भी प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। और दोस्तों ये ट्यूनर भी प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि ट्यूनर पिन पर S L S D A pin connection है। तो दोस्तों इस video में जो फॉल्ट दिखा है आपको जो दिखा है ये पी एफ फॉल्ट है, ठीक है। तो ये दोनों पी एफ मैं ओपन करूंगा, ओपन करने के बाद आपको जो मैं सॉल्व किया है ये लास्ट में आपको दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। चलिए तो दोस्तों देखिए वो एक टीवी है, जो टीवी का जो ए वी ऑप्शन वो नहीं स्क्रीन पर जो मिसिंग प्रॉब्लम था वही ये टीवी से आपको जो रिपेयर करके दिखाया। तो दोस्तों अभी देखिए मैं सेट को लाइन देता हूँ, एसी लाइन, ठीक है। एसी मैं सप्लाई दे दिया और देखिए इसका इंडिकेटर जल रहा है। और उसका बाद आपको रिमोट से, ठीक है, मैं स्टैंड बाई ऑन करता हूँ। देखिए जब मैं स्टैंड बाई ऑन किया तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। और इसका जो ए वी ऑप्शन ये करने के लिए देखिए जो टी वी बॉटम है, ठीक है, ये टी वी जो बॉटम है ये पुश करना पड़ेगा। पुश करने के बाद दोस्तों देखिए इसका टी वी जो ऑप्शन ये ये भी ऑप्शन ये आ गया है, ठीक है दोस्तों, ये भी ऑप्शन आ गया है। तो दोस्तों अब स्टैंड बाई करेगा तो इसका जो फर्स्ट प्रॉब्लम था ये स्टैंड बाई करने के बाद, ठीक है, और उसका बाद स्टैंड बाई जो ऑन, ठीक है, ऑन करने के बाद तो दोस्तों देखिए ये जो पॉल ऑप्शन जो ऑटो ऑप्शन पूरी आ जाता है और ये भी करने के बाद तो दोस्तों ये ए भी ऑप्शन नहीं आता है, ठीक है। तो इसका ये टीवी का यही मेन प्रॉब्लम था, ठीक है। तो दोस्तों और दूसरा जो मैं service mode open करके जो आपको दिखाया वो वीडियो का लिंक मैं ये वीडियो का लास्ट में ये ऊपर साइज आप ऊपर फॉलो कीजिए, यहाँ पर वो वीडियो मैं दे देगा और वो वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे देगा, क्योंकि मैं service mode open करके इसका ए भी ऑप्शन ऑन, ऑन कैसे किया जाता है वो आप देख सकते हो। तो दोस्तों दोबारा मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ। जो मेन प्रॉब्लम था ये एसी सप्लाई ऑफ करने का बाद, तो दोस्तों दोबारा मैं सप्लाई दे देता हूँ। ये सप्लाई देने का बाद आपको दोबारा ऑन करना पड़ेगा स्टैंड बाई से। तो ऑन करने के बाद उसका जो ए वी ऑप्शन वो दोबारा नहीं दोबारा वो नहीं आता है, ठीक है। तो इसीलिए ये जो एवी बॉटम है, एवी बॉटम पुश करने के बाद भी वो नहीं आता है, यही मेन प्रॉब्लम था। तो दोस्तों अभी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ ये जो नया जानकारी आपको अच्छा लगे तो आप एक लाइक कर दीजिए, और ये चैनल पर आप नया है तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ठीक है। और दोस्तों आप ज़रूर फॉलो कीजिए ये वीडियो का ये ऊपर वाला, ठीक है, वीडियो मैं दे दिया। ये वीडियो देख के सर्विस मोड से कैसे टीवी एवी ऑप्शन को ऑन किया जाता है वो आप देख सकते हो। और ये जो वीडियो मैं बनाया ये टीवी का वो वीडियो है, ठीक है दोस्तों।